नमस्कार मैं हुआ आपके साथ सुर्या चौहान उत्राखंड की खबरों में आप सभी का स्वागत है रुख करते हैं खबरों क्यों यमनोकत्री के निर्दलिय वधायक संजय डुबाल ने जिला पंचात पर अवैद तरीके से वसूली का रूप लगाया देश विदे से आने वाले शुर्धालूं से एको टियूरिजम के नाम पर अवैद तरीके से वसूली के जा रही है और सुविधा के नाम पर कोई भी काम ही किया गया निर्दलिय वधायक संजय डुबाल का बीज़िपी के स्थानी अनेता संजय राणा ने समर्पन किया है और उनका कहना है कि जो आवैद तरीके से वसूली हो रही है बंद होनी चाहिए वही विज़िपे वधायक विनूद चमोली का कहना है कि ऐसा कुछ भी नह है कि राष्ट्रिय राजमार के पाली गार में जिल्ला पंचार के द्वारा जो बेरियर लगाया गया था और यमनोत्री के बहुत ही लोग प्रिये विज़िपे अधने संजय डुबाल जीन उस बेरियर को हड़ाने का बहुत सराहनी अवकाले किया है मानने विज़िका मैं भूद बहुत बहुत दिन्यवात करना चाहता हूं साधवाद करना चाहता हूं और जील्ला पंचार से पूछना चाहता हूं आखिर पाली गार में आपको बेरे लगाने की आस नहीं को रही है उसके खिलाफ मैं बिल्कुल जो आवैद रसुली की जानी है उसको बनाएं पुछ अब रिखे को यह मैं यम्मुत् Ari Bidaan Saba में बिल्कुल हरक्त बश्दास ने त्रहसुना कि कोई भी मुहंद गंजी यहाँ यम्मुत Tri Bidaan Saba में आए और यहां अपना आवेद वसूली का अग्दा बनाएं क्योंकि जिला पंचाय द्वारा हर साल यम्नुत्री धाम से जहां कि हमारे सर्दान उत्र ठाटन के लिए आते हैं पांच शे करोर रुपए वसूले जाते हैं संजेजी ने जो बात कही है किस कारण से कही है क्या वहां पर रुपश्टा नगर आई तो वही ज्यादा इस प्रस्ट कर सकते हैं कि मैं यह कह सकता हूं कि यात्रा अपने पूरे उरोज पर है और आज की तारिक में 26,000 से दिक लोगों ने अभी तक 26,000,000 लोगों ने पंजिक काई है अगर यहां वहार कोई कमया रह गई है तो सरकार को अगुनों ने कहा है तो सरकार को अवब तराय भी होगा और इसको बदूर किया जाए कि पिछले वरसों की तरहे अव्यरुस्ताइन ना हम इसके लिए कॉंड़िस पार्टिन ने परदेश सरकार को जो है कि वापस चलेगी इसे प्रदेश की खराब होगी क्योंकि अगर सरदालों को प्रटों अन्भा होंगे तो इससे निश्चीत तरबर जो है अच्छी बात नहीं वो बैखुंट धाम बद्रिनाथ के साकेत तिहारे पर स्थानिया लोगों समेथ तिर्थ पूरों हितों ने एकजुट होकर सरकार और बीके टीसी प्रबंदन के खलाफ जम कर प्रदर्शन किया और बता दे कि मास्टर प्लान निर्माण में वैपारियों के हितों समेथ विभिन समस्याओं बीके टीसी प्रशाशन वी आईपी कल्चर यात्रा ववस्था को लेकर पहले एक बैठक की गई जिसके बाद सरकार के खलाफ मोचा खोला गया और इस दुरान प्रदेश के प्रेटर मंतरी सत्पाल महराज के बदरिनाथ धाम पहुँचने की खबर के बाद धर्ना प्रदर्शन कर रहे हैं बदरीश संघर समिते के लोगों के बीच पहुचे जहां समिति के प्रतिनीधियों ने सत्पाल महराज को अपने समस्याओं से संबंदित ग्यापन भी सौपा मंतरी सत्पाल महराज ने सभी को आश्वस्त करते हुए कहा कि जो भी समस्या है इसका विशलेशन होगा अब फिर हल भी ढूणा जाएगा तो वहीं बदरीश संघर समिति ने सरकार को साथ दिन का अल्टिमेटम दूइते हुए कहा कि अगर उनकी समस्या का समाधान नहीं होता तो फिर वो सडकों पर उतरने के लिए मजबूर होंगे कि आपके सबसे उठेस ताथ तक इसको लिजाएंगे और जिनाकर जो है इन समस्याओं का उनका विशलेशन करेंगे उसका एक्जामिनेशन करेंगे उसकी बाद उसका लिदान दूलेंगे आपका कॉपरिशन हमें चाहिए इसमें यात्रा चल रही है यह हमारे उत्राखंड का ब्रेड़ बटर है हमारे उत्राखंड की जो अर्थ वश्था है उसका बेरू दंद है तो इसको चलने देंगे पुरा आपका भजयोग हम को चाहिए और जो भी आहां समस्या हैं आपके सम करके आए तो जिस्ट रूप से हमारे मुखमंद्री धानी जी भी इंट्रस्टिड है उन्होंने मुझे कहा भजया आप जाकर के लोगों की समस्यां को सुझी है उनके प्रतिवेदन को लाईए तो सारे प्रतिवेदन उनको प्रिश्थ किये जाएंगे उत्राखन में चारदाम यात्रा के दुरान प्रदेश सरकार की ओर से सभी प्रकार की सावधानिया बरती जा रही है देश विदे से आने वाले तिर्थियात्रियों के स्वास्थे के सरकार को चिंता है तो वहीं दूसरी तरफ यात्रा मार्ग पर तिर्थियात्रियों की साह के लिए लगाए गए घोड़े खच्रों को स्वास्था लेकर भी कैबनीट मंतरी चिंता जता रहे हैं और साथी बता दे के उत्राखन के पशुपालन मंतरी के जिम्मेदारी निभा रहे हैं सोरब बहुगुणा ने कहा कि चारधा ब्यात्रा का जो शेत्र है वो काफी टुम शेत्र है अपने डिखा है कि इतना चेत्र जो है हमारा रहा हूं भाती दुरूं शेत्र है जहां पर जहां पर जहां पर जाटरा चार्नी कदार्नार जी ओगई यंणवत्री दाम उगई गया तो जो बहुत लोग है जो यात्रा में आ रहे हैं उनको कही नह कुछिश क कि उनको हेल्ट चकप कायम को अडवाईजरी भी बीजे की तरफ से दी गई है कि अगर आप स्वस्त हैं, अगर आप हाईट पे जाने में असर चम हैं, अगर आपकी अच्छिन लेविल लो है तो आप इस यात्रा का वाइड करिए लेकिन लोगों की शद्धा इतनी है इन चार दिन जाता शुरूए लेकिन आप ये भी देखे कि लाखों शद्धालू भी आएएं और इस बात को लेकर उत्राखन की डीजी हेल्थ डॉक्टर विनीता शाह ने कहा कि सभी चारधाम पंजिकरन केंद्रों पर हमने यात्रियों के लिए स्क्रीनिंग सेंटर बनाए हैं और सथ ही उनोंने कहा कि मुख्य रूप से 50 साल से अधिक उम्र के लोगों की मुख्य स्क्रीनिंग की जाएगी और इसे के साथ करीब 7.5 लाख यात्रियों के स्क्रीनिंग के गई थी बतादे की दसमई से चारधाम यात्रा की शुरुवात होने जा रही है और इससे को लेकर स्वास्ताय विभाग भी अक्टिव मोड में नजर आ रहा है पचास से जादा उम्र के लोगों की स्क्रिनिंग की जाएगी चारधाम यात्रा को लेकर जिला प्रशाशन की तयारी और आक्टिव मोड में स्वास्ताय विभाग भी नजर आ रहा है पचास से जादा उम्र के लोगों की स्क्रिनिंग की जाएगी दरसल उत्राखंड में दस मई को चारधाम यात्रा की शुरुवात होने जा रही है जिसको लेकर जिला प्रशाशन पूरी तयारी कर रहा है और साथी स्वास्ताय विभाग भी अलेट मोड पर नजर आ रहा है बता दे कि स्वास्ताय विभाग पचास से जादा उम्र के लोगों के स्क्रिनिंग करेगा सरल सुगम और सु विवस्ति चारधाम यात्रा के लिए प्रशाशन पूरी तरह से अक्टिव है तो वहीं स्यम पुषकर संगधामी के निर्देश पर तीन वरिष्ट आई एस अधिकारियों को जम्मदारी दी गई है स्वास्ताय सचीव डोक्टर आर राजेश कुमार को रूदर प्रयाक की विवस्ताओं की मोनिटरिंग की जम्मदारी स्वापी गई है अलग-अलग जेलों की स्वापी गई जम्मदारी और साथी चारधाम यात्रा को लेकर प्रदेश सिरकार आक्टिव मोर में नजर आ रही है और तीन आई एस अधिकारियों की जम्मदारी स्वापी गई है अलग-अलग जेलों की जम्मदारी स्वापी गई है उत्राखंड में चारधाम यात्रा की शुरुवाद 10 माई से होने वाली है जिसको लेकर अलग-अलग जिलों की जम्मदारियां सौपे गई है और बता दे कि अक्टिव मोर में प्रदेश सरकार नजर आ रही है चारधाम यात्रा के शुरुवाती दोर में ही तीन लोगों की मौत की खबर आई जिसको लेकर सरकार सकते में दिखाई दे रही है आरन फारन में स्वास्था मंतरी धंसिंग रावत ने विकारियों के साथ बैठक कर विवस्थाओं को दुरुस्त करने का निर्देश दिये हाला कि स्वास्था मंतरी धंसिंग रावत इस पूरे मामले पर सफाई देते हुए दिखाई दिये और उन्होंने कहा कि तीनों मौते हार्ट अटैक से हुई है कोई भी व्यक्ति अस्पताल तक नहीं पहुँचा हलाकि उन्होंने 50 साल से अधिक उम्र के लोगों से या पील भी की है कि पहले लोग स्वस्थ है परिशिक्षण कराकर एक दिन वहीं रुकने के बाद यात्रा प्रारंब करें और इसे आप्रिया घटना घट इतना हो देखे अभी तक जो चार दाम यात्रा में टोटल तीन लोगों की डेत्वी वो काईडियों की डेत्वी है मैंने अभी विवागी बैठव में भी काया है कि कोई भी जो है हॉस्पिटल में किसी की जैद्वी और इस बार हमने जो पचास साल से उपर के जितने भी यात्री आ रही है उन से जिला दिकारियों से भी काया है और पुलिस से भी काया है कि हर यात्री जो जो यह एंसोपी की जो जारी कर रिखे उसका भी पालन करेगा और साथ में स्क्रिनिंग भी हम करा रहे हैं ताकि अगर किसी भी यात्री को रेश्ट देने की जरूत होगी उसको रेश्ट भी दिया जाए निकट वर्ती शेत्र बंगाली कालूनी के बिज़ुपी निताओं और राधे राधे सेवा समित्थी के पदाधिकारियों ने विधायक मोहन सिंग बिष्ट के हल्दू चौड स्थित आवास पर पहुँचकर विभिन मांगू को लेकर ग्यापन सोपा और इस दोरान बतादे की बिज़ुपी निताओं ने विधायक मोहन सिंग बिष्ट से निवेदन किया कि राधे नगर बंगाली कालोनी समेत आसपास के शित में कहीं भी सार्वजुनिक मैदान नहीं है ऐसे में 25 एकर रोड पर स्थित एक फोरिस्ट कमपाउंड जिसमें तमाम धार्मिक सांस्कृतिक स्कूली बच्चों के कारकराम आदी होते रहते हैं ऐसे में इस ग्राउंड को सार्वजुनिक मैदान भूशित कर दिया जाए तो शेत्रवासियों की समस्या का समाधान हो सकता है पर साथ में जो बजरी कमपनी का पानी है वो उसका बन निगम के टीपो के पास उसका जो निकास है वहां से आगे को जो उसका एक्जिट था वो लोगों ने घर बना के दिवार बना के बन कर दिया है और पूर्ण में भी ये समस्या के लिए हमने प्रियास किया और एक बार उस नहर में भी उसको डालने का प्रियास किया लेकिन सिज़ाई भाग उसको नहर में डालने के जोने को त्यार नहीं है अब उसमें इसी बार हमें उसका जोइन पर इस्पेक्शन करवाया था तो उसमें लगबग 15 लाख रुपे का उन्होंने एक एस्टिमेट बना रखा है बीच में पैसा नमिल पाने की वैस्टे वो रुका हुआ था उसमें पैसी की जोस्ता हुए है इस बर्साथ से पहले हमारी कोशित यह है कि वहाँ पर उस्ताव काम का सवादान कर लिया जाए पीएम शेरी योजना के तहट आयुजित कारशाला में सिक्षा अधिकारियों के अनुपस्थित होने पर डीजे सिक्षा बंसिधर तिवारी ने 5 CEO और 12 BEO के खिलाफ कारवाई की और इस बात को लेका डीजे सिक्षा बंसिधर तिवारी ने कहा कि पीएम शिरी योजना में लगभग 230 स्कूलों का च्रेन हुआ है और जुने आदर्श विद्याले के रूप में स्थापत करने के लिए केंदर सरकार की तरफ से फंड भी जारी किया गया साथ ही उन्होंने कहा कि रास्ते शिक्षा नीति के अंतरगत किस तरह सामंजिस बठाय जाए उसके लिए कारशाला आयुजट किये गई जिसमें अदिकारियों की अनुपस्थिती होने पर कार्यवाई की गई है स्कूल साभ्रा ंराते हैं मेसं बुखे बने faithful plus, how could you serve? PM3 जोear स्कूल्स हैं नहीं हमारे निए पर नख़रे सब्सक्राण में 144 इसकोल होगा था और नख़रे चराण हमें 24 इसकोलों कर चाहे लिए लगवारे 1234 lang को चैह प्रजी क्रेडिट कार्ड देने के नाम पर धोका दड़ी करने के मामले में उत्राखंड STF ने कार्रेवाई करते हुए हरिदवार के एक अभ्यूक्त को गरफतार किया और जिसके पास से 6 मोबाइल फोन, 14 डेबिट कार्ड और एक OPS मशीन, एक कम्प्यूटर बैंक की पास बुक और लेंदेन के रजिस्टर बरामत किये गए SSP, STF ने बताया कि गरह मंत्राले के 14 सी वेब पोटल पर क्रेडिट कार्ड और अन्य माध्यूनों से लाख रुपे की ऑनलाइन की 22 अलग-अलग घटनाय प्राप्त हुई थी और जिस पर STF ने हरिद्वार के रावली महदूद से चलाय जा रहे कॉल सेंटर पर छापे मारी की गई जिसमें सेंटर को संचालित करने वाले मुखे अभ्यूक्त की गिरफ्तारी की गई है उन्होंने कहा कि इस मामले में अभी और भी जाज की जा रही है दीगे हमारी STF की टीम के दोरा एक साइबर फ्रॉड के गैंग को पकड़ा गया है जो की रावली महदूद दिन पर धरिद्वार में रहकर काम कर रहा था जो इसमें भारा सरकार के गरह मंतरह दोरा एक प्रत्विम पोर्टल डेबलब किया गया है उस पोर्टल की मदद से हमें कुछ जानकारिया मिली थी कि इस प्रकार का एक गैंग यहां पर काम कर रहा है इसको हमने काम करते हुए डेबलब करते हुए उसको पकड़ा है यह जो जानकारी में सामने आया इंटेरोबशन के तोरान यह लोग क्रेडिट कार्ड के नाम पर लोग को के साथ में ठखी करते थे उनको कॉल करते थे कि आपको हम प्रेडिट कार्ड किसी बैंक का उपलबद कराएंगे और उसके लिए आपको बेसिक डिटेल्स आपके भरके देनी होगी कि एक फिशिंग लिंग इनको बेजा दाता था विक्टिम्स को शहर में लोगों के जेब से पर्स उड़ाने वाले चार अंतराजिये पाकेट मार को पुलस नगर अफ्तार किया है और बता दे कि दिवश्य शहर के आदर शुनगर तली बमोरी में एक युवक के जेब पर पौकेट मार ने हाथ साफ कर दिया वहीं पुलस ने तुरंत जार्च करते हुए अफ्तियाई बाइपास के पास चार लोगों को गिरफतार कर लिया और इन चोरों के पास से पौलस को चोरी किये गए पर्स में रखी 8000 की रकम समेत अधार कार्ड पैन कार्ड बरामत किये गए साथी पूश्ताच में इन आरोपियों ने बताया कि पूर में मेरेट मुझफरपूर के आसपास बसों में भीड भाड़ वाले स्थानों पर पौकेट मारी की घटनाओं को अंजाम देते हुए आए हैं इस गिरों में चार लोग है इस उसने आई पी बस में बटके आ रहे थे कालूसाई बंदर के पास बस में उनकी पौकेट मार देगे थी उसमें कैश था हूं उनके अलाहर कार्ड कार्ड कुछ रस्क्रती हो रहा है महाना था एक मुरालाबाद का है और गुल्यापन नगर का कुंडा धाना पुलस ने मुखबिर के सूचना के अधार पर कार्यवाई की है वहीं बतादे के लाख रुपए के अवैद खैर के लकडियां जंगलता है से ले जाते समय घीराबंदी कर आरोपियों को पकड़ा गया जिसके बाद पुलिस ने कैंटर को हिरासत पले कर सीज़ कर दिया जबकि जंगल की बरामत है लकडिया वन विभाग को सौब दी गई कुंडा थाना प्रभारी निरक्षक वक्रम राठों ने इस मामले की जानका जारी दी है राइजिंग इंडिया के तहट इन स्कूलों को वक्सित करने को लेकर प्रदेश के सिक्षा महानिदेश का बंशीधर तिवारी काफी गंभीर नजर आ रहे हैं उन्होंने बताया कि नई सिक्षा निति के तहट इन स्कूलों को वक्सित किया जा रहा है बाल वातिकाओं को भ इसके अलवा जो हमारा एस्टियप बनना था इस्टेट करिकुलों के अमने बना लिया है और जो बाल वाटकाएं है वो हमारी समचालीफ हो रहे हैं इसको चुकिए फेजवाइज इसको इंप्रिमेंट करना है तो अलगार चाड़ों में जो टाइम बाउंड कारेकरा में उसक लाइन पार संजय नगर विकास और कल्यान समिती के कारेकरताओं ने प्रशाशक नगर पंचायत इलालकुआ से SDM से मुलाकात की और इस्तुरान कारे करताओं ने नगर पंचायत इलाल कुआ से सटी कालू ने लाइन पार संजय नगर शेत्र को नगर पंचायत में शामिल किये जाने की मांग की और बता दे कि 1975 में जारे शाषना देश का पालन करते हुए नगर पंचायत की सुविधाय मोहिया कराने की मांग को लेकर ग्यापन सौपा गया और SDM परितोश वर्मा ने इस मामले के चानकारी दी परिक्षन किया जाए निकाय तुनाओं के अभी पिछी दोशित नहीं हुई है और संजय नगर वालों की मांग पहले से समान में जापन देता है हम लोग इसलिए आये कि हमारा जो लाइन पास संजय नगर लालकवा में बस्ती है वो नगर पंचाय सीमा से जानबूज करके बाहर की गई है तो हम पुराने सासना देश जिसमें राज़िस ग्राम गोशित किया गया था उसके विहाफ में हमने माननिये प्रशासव मोहदे को ग्यापन दिया है कि हम आल लेड़ी पूर्व से नगर पंचाय सीमा के अंदर गताते हैं लिया जाए नगर पंचाय सीमा के जो लाव है वो हमें दिया जाए हमारे हाउस्ट लगाए जाए हमें मद्दाता सुची में हम हमारे नामों को सामिल किया जाए इस समय में माननिये महदे को ग्यापन दिया है मेरा नाम नसीर हमाद सिद्धी की है मैं जो हमारी समीटी है अलाइज पार संजन नगर का निवास करते हैं किसी परकार की सुईदाय नहीं मिल पारी है इससे पूर भी यहां पर एक जो सासना देश हुआ था उसका भी पाला नहीं हुआ जो की राजिस ग्राम के लिए हुआ था तो इन सब चीजों को सासना देश जारी होने के बावजूद भी अभी तेला कि यहां पर कोई कारवाई नहीं कि गई है जिसको लेकर केंद्रिया प्रभारी डोक्टर साद्वी देव प्रिया ने शुरकत की कारेकरम में योग गुरू रामदेव ने वर्चुल माध्यम से महिलाओं को संबोधत भी किया और इस दोरान डोक्टर साद्वी देव प्रिया ने कहा कि गाउं गाउं और घर तक योग पहुंचाने के लिए समिती संकल्पित है और जिसको लेकर महिलाई भी अपनी भागेदारी निभा रही है कि इसे दिन से महिलाओं को एक तो सशक्ती करना होता है अभी तक घर में महिलाओं को कमजोर वाना जाता है पुरुष लोग उनको आगे नहीं आने देते हैं यह हम यूग के जुड़े हैं स्वामी साहँ हमें में जो हर्दुआ से पेहना मिलती है समी जी के अर्थानी देमें हमारी दीदी जी देपरिया जी के घ्सानी देमें तो हमें और शच्तिक महाँ आज हम इतने सबल हैं अब आप देखे रहे तना बड़ा योजनम नहीं अपने इसे जन से मैला को एक तो सिशक्ती करना हुआ है अभी तक घर में मैलाओं को कमजोर माना जाता है हल्मोरा मेडिकल कॉलेज की एक बड़ी उपलब्दी अब पैलिटिव केर यूनिट खुलने से दूरदराज के ग्रामिनों में लाइलाज रूग्यों के इलाज के साथ देखभाल भी होगी साथ ही मॉर्फिन और अन्यदर्द निवारक इंजक्शन भी होंगे पैलिटिव केर यूनिट को लेकर अल्मोरा मेडिकल कॉलेज में चकत्सकों नर्सों और अन्य स्टाफ को परिशक्शन दिया गया डॉक्टर उर्मिला पल्डिया विभाग धक्श ने कहा कि अल्मोरा मेडिकल कॉलेज में मॉन्फिन इजक्शन का लाइसेंस बिल गया है अब बिमारी ग्रसित मरेजों को अब अल्मोरा में लाब मिलेगा और साथ ही उन्होंने बताया कि अब लाइला जब बिमारी वाले लोगों को मानसिक और समाजिक तोर पर सहीूग किया जाएगा फिलाल वक्तों चला एक छोटा से ब्रेक का ब्रेक के बाद जल्द हाजर होंगे